SK Rajput mathematics YouTube channel में आपका स्वागत है। मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको DICE पढ़ाने जा रहा हूँ। DICE की मेरी एक क्लास हो चुकी है। DICE को हिंदी में पासा बोलते हैं। हम लोग एक टाइप पढ़ चुके थे, ये हमारा दूसरा टाइप है कि हम खुले पासे को कैसे बंद करते हैं और बंद में आंसर कैसे लाते हैं। जैसे ये क्वेश्चन आता है, ये पासा हमारा है, ये खुला है, अगर इसको हम बंद कर देंगे तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो ये आज हम लोग सीखेंगे बिल्कुल इजी तरीके से। देखिए कैसे, यहाँ पर कैसे भी रखा हो, चाहे ऐसे रखा हो, ऐसे रखा हो, कैसे भी रखा हो, कोई दिक्कत नहीं। देखिए हम यहाँ पे बता देते हैं कि ये वाला हमारा इसके विपरीत होगा, मतलब एफ के विपरीत बी होगा और ई के विपरीत सी होगा और ए के विपरीत डी होगा। ये आप लोग सीख गए होंगे। क्या हमने बोला, एफ के विपरीत बी, ई के विपरीत सी, ए के विपरीत डी। विपरीत का मतलब ये होता है, जैसे जब एफ ऊपर होगा, भाई लूडो वाला, लूडो वाला आपने देखा होगा पासा, उसी में जब एफ ऊपर होगा तो नीचे बी होगा। जाहिर सी बात है जब हमें एफ दिखेगा तो बी नहीं दिखेगा, ई दिखेगा तो सी नहीं दिखेगा और ए दिखेगा तो डी नहीं दिखेगा। भाई जैसे हमारा ये पासा है, विपरीत का यही होता है, इसके विपरीत ये कैप हो गया, ठीक है। अब हम अगर ऐसे कैप देखेंगे तो हम ऐसे ये पीछे का हिस्सा देखेंगे तो हमें ये कैप नहीं दिख रहा, अगर कैप देखेंगे तो पीछे का हिस्सा नहीं दिख रहा, ठीक है। वही इसमें क्रम है, जब एफ आगे होगा बी पीछे होगा तो हमें एफ दिखेगा बी नहीं दिखेगा, ई दिखेगा तो सी नहीं दिखेगा और ए दिखेगा तो डी नहीं दिखेगा। अब हम बात करते हैं हल करने की। हल कैसे करेंगे, तो ऑप्शन से देखो भाई, हमें जब एफ दिखे तो बी नहीं दिखे, दिखनी चाहिए, और इसमें एफ और बी जो है एक साथ दिख रहे हैं, एफ और बी एक साथ दिख रहे हैं, इसका मतलब ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। इसी प्रकार से ई के साथ में सी नहीं दिखना चाहिए या ए के साथ में डी नहीं दिखना चाहिए, जाहिर सी बात है। अब देखिए ई के साथ में सी है, इसमें ई के साथ में सी नहीं है, एफ के साथ में बी है नहीं है, ए के साथ में डी है नहीं है। इस प्रकार से ये सवाल हमारा, ये ऑप्शन हमारा सही है। अब आगे भी चेक कर लेते हैं। देखो ई के विपरीत सी है तो हमें ई दिखे तो सी नहीं दिखे और सी दिखे तो ई नहीं, इसमें ई और सी दोनों दिख रहे हैं, इसलिए ये भी नहीं हो सकता है। इस प्रकार में ए के विपरीत डी है, डी के विपरीत ए है, जब ए दिखेगा तो डी नहीं दिखेगी और डी दिखेगा तो ए नहीं, इसमें दिखता है, इसलिए ये भी गलत है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं।
ए के बी के विपरीत डी होगा, सी के विपरीत ई एफ होगा और ए के विपरीत ई होगा। और एक बात आप लोगों को बता दें, ये वाला डी यहाँ से उठाकर यहाँ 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 कहीं भी रख लेते, ये हमारा ए के विपरीत ही होता। वही क्रम चाहे इसको ई को यहाँ यहाँ कहीं भी रख दीजिए, ए के विपरीत ही होगी। ठीक है, अब हमें क्या बी दिखे तो एफ ना दिखे और ई दिखे तो ए ना दिखे, ठीक है, और डी दिखे तो बी ना दिखे। इसमें बी और डी एक साथ हैं तो इस प्रकार से ये भी गलत है, और यहाँ पे ए और ई एक साथ हैं, ये भी गलत है, और सी के साथ हमें क्या नहीं दिखना चाहिए, एफ नहीं दिखना चाहिए, इसमें भी दिखता है, ये भी गलत है। इस प्रकार से हमारा ये ऑप्शन सही हो सकता है, लेकिन हम चेक कर लेंगे एक बार। देखो बी के साथ में डी है, इसमें नहीं है, बी के साथ डी नहीं दिख रही है, ई के साथ ए है तो ई दिख रही, ए नहीं दिख रहा, एफ के साथ सी है तो सी नहीं दिख रहा है। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, ये हमारा खुले पासे का आंसर निकालने का तरीका था और बिल्कुल इजी है। आप लोग एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे तो बिल्कुल सीखेंगे। और मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो आप लोग लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करें, आगे भेजें। धन्यवाद।